गुलबरगा शेहर में अडवेकेट हनुमंद एलसंगी और इनको मिला कर गुलाट लोगों को हनी ट्राइब केस में ग्रफतार कल जेल भेज दिया गया था इस केस में आज में अक्यूस राजुल इंगेंडी को छोड़ कर साथ लोगों की गुलबरगा फिफ्ट अडिशनल डिस्टिगन सेशन कोर्स से बेल मिली है हनुमन दिलसंगी अडवेकेट होने के साथ दली सेना स्टेट प्रिसिरेंट है और एक बहतरीन समाजी कारकून की एहसे से जाने जाते है हनी ड्राइब केस में इनको जेल भेज दिया गया था और इनके वकील अडवेकेट जाकिर उसन उस्ताद ने गुलबरगा हेडलाइन से एस्क्लूजिव बात कर बेल मिलने की खबर सुनाई है इस केस में अक्यूज नंबर टू राजू लिंगंडी ने बेल अपलाई नहीं किया था बाकि अक्यूज नंबर वन और अक्यूज नंबर त्री टू एट ने बेल के लिए अपलाई किया था जिनको आज बेल मिल चुकी है अनुमाल देलसंगी के चाहने वाले इनकी बेल के लिए बेसबरी से इंतिजार कर रहे थे बेल मिलने के बाद दली सेना से अश्रफ अलियन टीम ने खुशी का इजहार कर अडवेकेट जाकिर उस्ताद अडवेकेट मजर उसेन, अडवेकेट एसन जोगेन, अडवेकेट बाबुराओ दंगे, अडवेकेट राजिंदरा, अडवेकेट कैली महमद, अडवेकेट शेकर और सलाव दिन के अलावा दिगर लोग यहां मौझूद थें इन सोभी क्यू घुलपशी कर दरिसेना टीम ने खुशी का इजहार किया हैं? अडवेकेट वहां मौझ झालाओ लोगेट थें टो इसे लावेकेट झाले विह प्यून्वे लोगेट वाहां मौझ लोगेगवेट ठाव लोगेटा धुश्यू टो एक जूट क्यू नेलावेट कोट इन देवां नेंगेट 6 क्यूदिए और स्रुश्चिक्वेट शें सा the later point of time